नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel mister SSC previous year में। तो दोस्तों ये जो आज की शिफ्ट होने वाली है वो है 6 अगस्त 2021, यानी कि थर्ड शिफ्ट है SSC CHSL 2020 tier 1, ठीक है, आपकी ये है। और ज़रूर इस चैनल को subscribe कर लेना है, इंग्लिश के भी आपको सेटअप कंटिन्यूसली मिल रहे हैं, ठीक है, तो वो भी उसके लिए भी, और रीजनिंग के लिए हम थोड़ा सोच रहे हैं, लेकिन अभी उसके लिए भी कुछ ना कुछ ज़रूर प्लान करेंगे। तब तक के लिए यार आप ज़रूर इस चैनल को subscribe कर सकते हो, ठीक है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, लेकिन यार कर लो यार, अच्छा लगेगा मुझको भी, ठीक है, और आपको भी कंटिन्यूसली इस पर वीडियो मिलती रहेंगी previous year paper की, ठीक है। तो देख लेते हैं जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि यदि 60 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक आयत, यानी कि ये 60 सेंटीमीटर का जो है इसका परिमाप है, आसान क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसकी जो आसन भुजाएं, यानी कि जो इसकी भुजाएं ना, ये जी लेंथ हो जाएगी 3 यूनिट की, और जो इसकी ब्रेथ हो जाएगी, चौड़ाई हो जाएगी, वो 2 यूनिट की हो जाएगी। तो इस आयत का क्षेत्रफल कितना होगा, इसका मतलब 3 ये हो जाएगा और 2 ये हो जाएगा, 3 3 6 2 8 2 10, यानी कि 10 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है 60, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी यानी कि 6, तो ये कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा। तो इसका क्षेत्रफल निकालना है, इसका एरिया यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि अठारह दूनी छत्तीस की तीन, अठारह एकम अठारह और तीन कितना होता है 21, यानी कि 216 सेंटीमीटर का स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 9.5% की वार्षिक दर पर 4 वर्ष के लिए उधार दी, उधार ली गई किसी निश्चित धनराशि पर साधारण ब्याज, ठीक है, यानी कि 9.5%, 9.5% कितने साल के लिए, 4 साल के लिए, यानी कि चार पंजे बीस की दो, चार निम छत्तीस और दो कितना हो जाएगा, यानी कि 38% हो जाएगा। कितना, 38% हो जाएगा यहाँ से ब्याज। 12.5% की वार्षिक ब्याज दर पर 3 वर्ष के लिए उधार ली गई समान राशि पर साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, से दो सौ पच्चीस रुपये अधिक है, तो यानी कि 12.5, यानी कि 12.5 और कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः और एक सात, तीन एकम तीन, यानी कि यहाँ से कितना रेट हो गया, यानी कि 37.5, यानी कि जो अगर मैं इसका डिफरेंस निकालता हूँ तो वो क्या हो जाता है, यानी कि 0.5, यानी कि 0.5 यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, यानी कि 225, और 100% की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो 0.5 यहाँ आ जाएगा और 100 यहाँ पे आ जाएगा, इसको हटा के यहाँ पे कितना आ जाएगा, यानी कि हज़ार आ जाएगा। पाँच एकम पाँच, पाँच चौके बीस और पचम पच्चीस, कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी कि पैंतालीस हज़ार इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चार क्रमागत विषम प्रकार संख्याओं के वर्गों का योग कितना है, 201, यानी कि जो इसका टोटल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, कितना हो जाएगा दोस्तों, 804 होगा। अगर आप इस क्वेश्चन को एक्स मान के करोगे ना यार, पक्का सही बोल रहा हूँ, बहुत पजल हो जाओगे इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, देखो 804 है, हम ना कोई एक ऐसा नंबर अपने आप से ही सोचेंगे, एज्यूम करेंगे। आपकी विजुलाइजेशन इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आप तुरंत इसको विजुलाइज कर जाओगे। यानी कि देखो 804 है और स्क्वायर की बात कर रहा है और विषम संख्या है, ठीक है, तो अगर मैं मान के चलो अगर नौ भी लेता हूँ ना, ठीक है, अगर नौ लेता हूँ और ग्यारह और फिर तेरह लेता हूँ और फिर क्या होगा पंद्रह, यानी कि पंद्रह का दो सौ पच्चीस होता है और तेरह का एक सौ उनहत्तर होता है, ग्यारह का एक सौ इक्कीस होगा, ठीक है, ग्यारह का एक सौ इक्कीस और नौ का इक्यासी होगा, ठीक है, नौ पाँच चौदह पंद्रह सोलह, ये देखो लास्ट डेट छः है, ये तो नहीं होगा क्योंकि लास्ट डेट कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए, ठीक है, तो ये नहीं होगा, ठीक है, ये नहीं होगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, नौ को हटा देता हूँ और यहाँ पे सत्रह कर देता हूँ, ठीक है। तो सत्रह का कितना होता है, टू एटी नाइन, दो सौ पच्चीस हो जाएगा पंद्रह का, और तेरह का हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन और ग्यारह का हो जाएगा एक सौ इक्कीस, ठीक है। नौ नौ अठारह और छः कितना होता है, चौबीस। देखो लास्ट डेट चार है तो होने की पॉसिबिलिटी है कि हो जाए, ठीक है। चौबीस का दो, आठ दो दस, बारह छः अठारह दो कितना होता है, बीस की दो, यानी कि छः सात आठ, यानी देखो ये आपको पता चल गई, यानी कि वैल्यू जो होगी आपकी वो क्या हो जाएगी, ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह। अब क्या कह रहा है कि इनमें से सबसे बड़ी संख्या के सात गुने, यानी कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, यानी कि सत्रह है, इसके सात गुने सात सत्ते उनचास की चार सात एकम सात चार कितना होता है ग्यारह, यानी कि सत्रह सत्ते कितना हो जाएगा एक सौ उन्नीस। और सबसे छोटी संख्या के तीन गुने, सबसे छोटी संख्या कौन सी है दोस्तों, यानी कि ग्यारह, इसके इसके अगर तीन गिने देखता हूँ तो क्या कितना हो जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, यानी कि नौ तीन बारह, यानी कि पाँच और कितना होता है एक सौ बावन। तो क्या कह रहा है, इनका औसत बताना है। इसको अगर मैं दो से भाग करता हूँ, दो सत्ते चौदह, दो छः के बारह, बारह, ठीक है, तो आंसर कितना आ जाएगा छिहत्तर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख ठीक है भाई, देखो दो धनात्मक संख्याओं का योग कितना दे रखा है, यानी कि उनका अनुपात दे रखा है आठ अनुपात तेरह, उनके जो वर्गों का योगफल है वो कितना है दो हज़ार सत्तानवे, यानी कि आठ अट्ठे चौंसठ होता है और वन सिक्सटी नाइन, इन दोनों को जोड़ोगे तो नौ चार ये कितना हो जाएगा दो सौ तैंतीस आ जाएगा, यानी कि दो सौ तैंतीस एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा आठ एक्स, ये हो जाएगा तेरह एक्स, यानी कि तो कितना हो जाएगा दो सौ तैंतीस एक्स स्क्वायर और कितना होता है सत्तानवे, ठीक है, एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा दो हज़ार सत्तानवे अपॉन में कितना होता है दो सौ तैंतीस, दो सौ तैंतीस एकम और दो सौ तैंतीस आप किससे काटोगे, यानी कि नौ से काटते हो, ठीक है, या नौ तिया सत्ताईस का दो, नौ तिया सत्ताईस और दो कितना होता है उनतीस की दो, नौ दूनी अठारह, दो कितना होता है बीस सत्तानवे, यानी कि ये किससे जाएगा नौ से जाएगा, ठीक है, तो एक्स का स्क्वायर is equal to कितना हो जाएगा नौ, तो एक्स is equal to कितनी हो जाएगी वैल्यू, यानी कि तीन हो जाएगी। अब क्या कह रहा है कि दोनों संख्याओं का योगफल, यानी कि तेरह और आठ कितना होता है, यानी कि इक्कीस, इक्कीस इंटू तीन कर दोगे, यानी कि इक्कीस यूनिट की वैल्यू निकालनी है और एक यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है तीन, तो ये कितना हो जाएगा यानी कि तिरसठ आपका आंसर हो जाएगा। आप इसके अंदर डायरेक्ट भी क्वेश्चन कर सकते थे, कैसे कर सकते थे कि आपको दिख रहा है कि इन दोनों का योगफल पूछ रहा है, यानी कि एक तो है आठ यूनिट और एक है तेरह यूनिट, यानी कि तेरह और आठ कितना होता है यानी कि इक्कीस, यानी कि जो आपका आंसर होगा ना वो सात और तीन दोनों का मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। तो चौंसठ तीन का भी नहीं होता, सात का भी नहीं होता, इसी तरीके से पैंसठ भी सात और तीन का नहीं होता। देखो साठ है, ये तीन का तो हो रहा है लेकिन सात का मल्टीपल नहीं हो रहा है, तो आंसर सिर्फ एक ही है जो सात और तीन दोनों का मल्टीपल है, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जब धनात्मक पूर्णांक यानी कि एन को बारह से विभाजित यानी कि बारह से डिवाइड किया जाता है तो जो रिमाइंडर है वो कितना आता है पाँच आता है। तो फिर मैं क्या मान लेता हूँ कि वो संख्या कितनी हो जाएगी सत्रह हो जाती है, ठीक है। अगर मैं सत्रह को बारह से डिवाइड करता हूँ तो रिमाइंडर कितना मिलता है इनको, पाँच। अब क्या रहा है कि ये यानी कि एन, एन का वैल्यू मैं कितना मान रखा है, यानी कि सत्रह, यानी कि सत्रह सत्रह कितना होता है टू एटी नाइन। अगर आप इसको आठ से मल्टीप्लाई करते हो तो कितना होता है, आठ में बहत्तर की सात, आठ अट्ठे चौंसठ और सात कितना होता है इकहत्तर की सात, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और सात कितना हो जाएगा यानी कि तेईस, यानी कि तेईस सौ बारह प्लस में सात और जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा तेईस उन्नीस हो जाएगा। अगर आप इसको बारह से डिवाइड करते हो, ठीक है, बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस यानी कि ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। बारह निम्मे कितना होता है एक सौ आठ, बारह निम्मे एक सौ आठ, एक बार देखो बारह एकम बारह यानी कि बारह एकम बारह एक, ठीक है, और यहाँ पे एक और यहाँ पे बारह निम्मे कितना होता है यानी कि एक सौ आठ, यहाँ से कितना बच गया तीन और यहाँ से नौ आ जाएगा, यानी कि बारह तीन कितना होता है यानी कि छत्तीस। तो यहाँ पे रिमाइंडर आपका कितना बचा तीन, जो कि आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस तरीके का क्वेश्चन है और आपको ये निकालना है तो बहुत आसान क्वेश्चन है, यानी कि एन की क्यूब प्लस में क्या कर देंगे, प्लस में कर देंगे थ्री एन, ठीक है। एन की क्यूब कितना हो जाता है यानी कि दो दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह अंडर रूट दो हो जाता है और इसके अंदर थ्री एन यानी कि प्लस में कितना कर देंगे तीन दूनी छः अंडर रूट दो कितना हो जाएगा, सोलह और छः कितना होता है बाईस अंडर रूट दो आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस तरीके से आपको एक ये दे रखा है, यानी कि क्या है ये कि x के छः अलग अलग वर्ग यानी कि A B C D E F के तीन सौ छात्रों का प्रतिशत बार बंटित निरूपित किया गया है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि दी गई तालिका कक्षा x के छः अलग अलग यानी कि ए बी सी डी और एफ में लड़कों की संख्या, ये क्या है लड़कों की संख्या दी हुई है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि वर्ग ए बी और डी में मिलाकर लड़कों की कुल संख्या, वर्ग यानी कि ए बी और डी में कुल लड़के कितने हो जाएंगे, यानी कि देखो यानी कि तीस तो पचास और दो कितना होता है सत्तर, सत्तर में आठ छः चौदह और छः कितना होता है बीस, यानी कि टोटल जो लड़के हो गए वो कितने हो जाएंगे नब्बे हो जाएंगे। अब ए बी डी यानी कि ए बी डी में मिलाकर लड़कियों की कुल संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है। अगर मैं लड़कियों की संख्या देखूं यानी कि ए बी और डी यानी कि ए बी डी टोटल कितना, टोटल परसेंट कितना होता है बीस तीस चालीस आठ सात कितना होता है पंद्रह यानी कि पचपन। आपको पता था कि टोटल स्टूडेंट कितने हैं यानी कि तीन सौ। अगर मैं इसका पचपन परसेंट निकालता हूं तो ए बी डी इंस्टीट्यूशन के टोटल स्टूडेंट आ जाएंगे, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो कट गया, ठीक है, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह और एक कितना हो गया सोलह, यानी कि जो टोटल स्टूडेंट कितने हैं भाई वो एक सौ पैंसठ, उसमें से नब्बे क्या हैं, नब्बे हैं लड़के, तो यानी कि गर्ल्स कितनी हो जाएंगी यानी कि पचहत्तर लड़के हो जाएंगी। ये आपके लड़के हो गए, ये आपके गर्ल्स हो गई, ठीक है। तो अब देखो क्या बोल रहा है, यानी कि इससे कितने ज़्यादा हैं बताओ, यानी कि इससे पंद्रह ज़्यादा है, यानी कि पचहत्तर नीचे आ जाएगा। लड़कियों से पूछ रहा है, कंपेयर कर रहा है, इंटू में हंड्रेड यानी कि पाँच पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह पंच पचहत्तर और ये कितना हो जाएगा दोस्तों यानी कि बीस प्रतिशत इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि त्रिभुज ए बी सी के दो कोण, यानी कि त्रिभुज ए बी सी। इस तरीके से देखो A B C, A B C यानी कि ए बी और सी के दो कोण यानी कि इसके क्या है, समद्विभाजित हैं, ठीक है, इसको समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। तो ये अगर ये वाला कोण इस वाले कोण को दो भागों में बांट रहा है, ठीक है, ये चीज़ समझो आप। और जो ये है इसका जो ये एंगल दे रखा है कितना दे रखा है, 125, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है। मैंने इसके लिए आपको क्या बोला है कि 90 से जितना भी ज़्यादा हो रहा है उसका दो गुना कर दो। 90 से कितना ज़्यादा हो रहा है ये, यानी कि 35 ज़्यादा हो रहा है, इसका दो गुना कर देता हूँ तो कितना होता है 70। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ए आ जाएगा। ए कितना आ गया दोस्तों, 70 आ गया। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यानी कि कॉट ए, कॉट ए अपॉन में कितना हो जाता है, यानी कि इसको ऐसे देख लेते हैं, चलो ठीक है, यानी कि कॉट ए अपॉन में क्या हो जाएगा, यानी कि टेन ए, क्या हो जाएगा, यानी कि tan A is equal to में कितना हो जाएगा, चार के बटे में तीन हो जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको ऊपर कर देता हूँ या फिर इसको नीचे कर देता हूँ, तो क्या हो जाएगा, यानी कि वन अपॉन में टेन टेन ए स्क्वायर। तो फिर मैं क्या कर देता हूँ, इसको ऊपर कर देता हूँ, यानी कि टेन स्क्वायर ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन के बटे में चार हो जाएगी। अगर मैं इसको इस तरीके से बनाता हूँ, ठीक है, इस तरीके से बनाता हूँ, यानी कि स्क्वायर की वैल्यू यानी कि टेन स्क्वायर ए है, तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट तीन हो जाएगा, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा दो। अगर दो दूनी चार, तो ये पूरा कितना हो जाएगा, जो इसका हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, यानी कि सात हो जाएगा। अब क्या कह रहा है, सेक ए पूछ रहा है, सेक ए पूछ रहा है, सेक ए क्या होता है बताओ दोस्तों, सेक सेक ए क्या होता है, यानी कि सेक ए ये हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, अंडर रूट सात के बटे में कितना हो जाएगा दो, यानी कि ऑप्शन इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या बोल रहा है कि दिए गए आय क्षेत्र में 40 छात्र द्वारा अधिकतम 30 अंकों वाली एक परीक्षा में प्राप्त अंकों को दर्शाया गया है, ठीक है, निम्न कितने छात्रों ने 10 या अधिक अंक प्राप्त किए हैं, 10 या अधिक, 10 या अधिक, ठीक है, तो देखो 7 और 8 15, 15 और 10 कितना होता है 25 और 5 कितना रहेगा 30, यानी कि 30 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो 10 से ज़्यादा की बात कर रहा है तो ये इसका 10 है, तो 10 से ज़्यादा कितना हो जाएंगे 7 8 10 और 5, इन सबको जोड़ के कितना आ रहा है, यानी कि 30 आंसर आ रहा है, तो 30 इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी गांव की वर्तमान जनसंख्या पुरुष और महिलाएं कितनी है भाई, यानी कि 7640 है, ठीक है, कितनी है 7640 है। अब क्या कह रहा है, यदि पुरुषों की संख्या में 25% की वृद्धि होती है, ठीक है, तो मैन है और ये क्या है फीमेल, फीमेल क्या है, यानी कि फीमेल में इसमें मैन में तो 25% की और फीमेल में यानी कि 15% की क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, तो जनसंख्या बानवे चौदह हो जाती है। कितनी हो जाती है दोस्तों, यानी कि बानवे चौदह हो जाती है। आपको पता है कि पहले जनसंख्या कितनी थी, 7640 थी, कितनी थी, 7640 की थी। तो अगर मैं देखता हूँ कि बढ़ी कितनी, यानी कि चार, ग्यारह में से चार जाएगा सात और ग्यारह में से छः जाएगा पाँच, ठीक है, और आठ में से सात जाएगा एक, यानी कि 1574 ये टोटल बढ़ गई है जनसंख्या, ठीक है।
अब आगे क्या कहता है, गाँव में पुरुषों और महिलाओं की वर्तमान जनसंख्या के बीच अंतर बताना है, क्या हो जाएगा, यानी कि यानी कि मेल और फीमेल में डिफरेंस बताना है आपको, क्या हो जाएगा। देखो इसको क्वेश्चन को करने का तरीका सबसे बेहतरीन क्या है कि अगर आप पंद्रह करते हो और यहाँ पे क्या करते हो दस करते हो और यहाँ पे ये पंद्रह करते हो, देखो पंद्रह और पंद्रह यहाँ पे कॉमन है। अगर मैं सात छः सौ चालीस का अगर मैं पंद्रह परसेंट निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा, ठीक है। तो ये देख लेते हैं, जीरो से जीरो कट गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो एकम दो और दो तीन छः, दो अट्ठे सोलह और दो दूनी चार, तीन दूनी छः, तीन अट्ठे चौबीस की दो, तीन तीन नौ, दो कितना होता है ग्यारह सौ छियालीस हो जाएगा। इसका कितना हो जाएगा ग्यारह सौ छियालीस, यानी कि ग्यारह सौ छियालीस तो पंद्रह परसेंट हो जाएगा। अब लेकिन अब एक वो बताओ यहाँ पे कितना है, दस परसेंट बच गया, ठीक है, दस परसेंट बच गया तो ये किसके बराबर हो जाएगा, देखो ग्यारह सौ छियालीस तो आ गया, यानी कि ग्यारह सौ छियालीस तो आ गया, और टोटल जो इंक्रीजमेंट थी वो कितनी थी पंद्रह सौ चौहत्तर की, तो रह कितने की गई, यानी कि चौदह में से छः जाएगा आठ और छः में से चार जाएगा दो और पाँच में से एक जाएगा कितना चार, यानी कि चार सौ अट्ठाईस कह सकते हो कि आप, यानी कि टेन परसेंट की वैल्यू कितनी है चार सौ अट्ठाईस है, ठीक है, ये कह सकते हो। तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी कि बयालीस अस्सी हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि जो मेल हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे बयालीस अस्सी, और जो इसमें से घटाओगे वो क्या हो जाएगी आपकी फीमेल हो जाएंगी, यानी कि जीरो और चौदह में से छः जाएगा आठ, ठीक है, और पाँच में से दो जाएगा तीन और सात में से चार जाएगा तीन, यानी कि जो फीमेल हो जाएंगी वो आपकी कितनी हो जाएंगी तैंतीस सौ साठ, और जो आपके मेल हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे बयालीस सौ अस्सी। एक्चुअली में इन दोनों का ही डिफरेंस पूछ रहा है, ठीक है, यानी कि जीरो और आठ में से छः जाएगा दो और फिर यानी कि ग्यारह में से तीन जाएगा कितना बचेगा बारह में से तीन, ठीक है, बारह में से तीन जाएगा कितना बचेगा यानी कि नौ बचेगा, तो नौ सौ बीस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो ये अच्छे क्वेश्चन है, ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है और इस तरीके के क्वेश्चन है और मेथड भी इसका इसी तरीके से करोगे तो आप बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हो, नहीं तो इसके अंदर पजल होने की पूरी पूरी संभावनाएं बनी रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, फरवरी और मार्च में बेचे गए कंप्यूटर की कुल संख्या। अगर मैं फरवरी और मार्च यानी कि फरवरी और मार्च की बात करता हूं तो ये आपका फरवरी, ये आपका मार्च, यानी कि ये कितना है फोर्टी फाइव और ये कितना है नाइन्टी नाइन, तो कितना हो जाता है दोस्तों एक सौ चवालीस हो जाता है। अब फिर क्या कह रहा है, अप्रैल और मई में बेचे गए कंप्यूटरों की संख्या, अप्रैल और मई, अप्रैल और मई ये दोनों हैं, यानी कि ये फिफ्टी फोर है और ये कितना है सतहत्तर है, सात चार कितना हो जाएगा ग्यारह और सात पाँच बारह और एक कितना हो जाएगा तेरह, कितना हो जाता है एक सौ इकतीस, यानी कि चार में से एक जाएगा तो कितना बचेगा तीन, ठीक है, और चार में से तीन जाएगा कितना बचेगा एक, ठीक है, कितना बच गया यानी कि तेरह बच गया। अब क्या कह रहा है, अब क्या कह रहा है फिर कितने प्रतिशत अधिक है, तो बताओ कितने प्रतिशत अधिक है, यानी कि तेरह अधिक है। किससे पूछ रहा है, अप्रैल और मई में बेचे गए कंप्यूटरों की संख्या से, यानी कि अप्रैल और मई में कितने कंप्यूटर बेचे जा रहे थे, एक सौ इकतीस डिग्री बेचे जा रहे थे। अब मेरे को एक्चुअल वैल्यू से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ मेरे से परसेंटेज पूछा जा रहा है। अब एक बात बताओ मुझको, ठीक है, इसका परसेंटेज है और ऑप्शन देखना, ऑप्शन बहुत ज़रूरी है इस क्वेश्चन में, ठीक है।
ऑप्शन देखो, अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे 131 ना होके अगर यहाँ पे 130 होता, ठीक है, अगर यहाँ पे कितना होता है 130, तो ये 130 दस बारी में कट जाता और आपका कितना आंसर हो जाता, यानी कि 10 हो जाता। तो डेफिनेटली श्योर वाली बात है कि यहाँ पे 131 है, इसका मतलब जो आंसर होगा वो 10 से थोड़ा सा कम होगा। क्या होगा, 10 से थोड़ा सा कम होगा। देखो ये तो हो ही नहीं सकता, 10 से थोड़ा कम हो रहा है तो 11.5 होने की कोई बात ही नहीं है, 10% हो नहीं सकता और इतना कम हो नहीं सकता, और 10 के आसपास सिर्फ एक ही ऑप्शन है यानी कि 9.9, जो कि आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन में अजम्पशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आपका पहला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि बीकॉम में प्रवेश लेने वाले लड़कों की संख्या, बीकॉम, ठीक है, लड़कों की संख्या का प्रतिशत बार वितरण बताया गया, यानी कि बीकॉम में कितने लड़के हैं, यानी कि 75% क्या है लड़के हैं, तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, यानी कि 25%। ठीक है, ये तो एक्चुअल सी बात है। लेने वाले लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या के बीच अंतर बताना है, यानी कि अगर मैं इसका अंतर निकालता हूं तो कितना हो जाएगा, यानी कि 50% हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा, 50%। अगर मैं बीकॉम की बात करता हूं तो बीकॉम में टोटल स्टूडेंट कितने हैं, यानी कि 20% है, यानी कि अगर मैं 700 का 20% निकालता हूं तो कितना हो जाएगा 140, और 140 का अगर मैं 50% निकालता हूं तो कितना हो जाएगा आंसर, यानी कि 70। तो ये तो बिना कैलकुलेशन के आराम से हो गया, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 बोडमास का क्वेश्चन है, देख लेते हैं। तीन तीन नौ दो कितना होता है, ग्यारह के बटे में तीन माइनस नौ पंचे पैंतालीस और सात कितना होता है, बावन के बटे में नौ, इन टू में कितना हो जाएगा, तीन के बटे में एक, इन टू में तेरह एकम तेरह और दो कितना होता है, पंद्रह के बटे में तेरह। इसको सॉल्व करता हूँ, तेरह एकम तेरह और तेरह चौके बावन, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, तीन पंचे पंद्रह, पाँच चौक कितना होता है बीस, यानी कि ग्यारह के बटे में तीन माइनस का कितना होता है बीस, यानी कि साठ, यानी कि ग्यारह माइनस साठ के अपॉन में कितना होता है तीन। अब इसमें से अगर मैं इसको माइनस करता हूँ तो कितना हो जाएगा आपका 49, यानी कि माइनस का 49 अपॉन में कितना हो जाता है थ्री हो जाता है। यानी कि अगर मैंने ऊपर को सॉल्व किया तो कितना आ गया, माइनस का 49 अपॉन में थ्री हो जाता है ऊपर का सॉल्व करने पे। अगर मैं नीचे का देखता हूँ यानी कि टू बाई थ्री ऑफ, ठीक है, तीन एकम तीन और एक चार, ठीक है, तीन एकम तीन और एक चार के बटे में तीन हो जाएगा। ठीक है, यानी कि दो चौके आठ और तीन तिया कितना होता है नौ, और इंटू में कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ। तो नीचे का सॉल्व करने के बाद कितना आया आठ के बटे में तीन, कितना आया दोस्तों आठ के बटे में तीन, यानी कि उनचास के बटे में तीन और आठ के बटे में तीन। ठीक है, तीन से तीन कट गया तो आपका आंसर कितना हो जाएगा माइनस का फोर्टी नाइन अपॉन में आठ, जो कि आपका ऑप्शन कौन सा है यानी कि थर्ड हो जाएगा। आठ छः अड़तालीस और ये कितना होता है उनचास के बटे में आठ, यानी कि ऑप्शन थर्ड इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यानी कि कॉस स्क्वायर ट्वेंटी प्लस में कॉस स्क्वायर सेवेंटी। तो आप क्या करोगे, देखो इसको अगर आप साइन में चेंज कर दोगे या इसको आप कॉस में, इसको साइन में चेंज कर दोगे, किसी को भी साइन में चेंज कर लो, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे एक बनेगा और साइन नाइन्टी कितना होता है एक होता है। ठीक है, और माइनस का टेन पैंतालीस एक होता है, तो एक से ही कट जाएगा तो आंसर कितना हो जाएगा जीरो, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, यदि ये आपको दिया हुआ है x प्लस में इक्यासी अपॉन में x is equal to में एटीन, और आपको ये बताना है, आप सीधे सीधे यहाँ पे देखो कि x की वैल्यू अगर आप नौ रखते हो, ठीक है, x की वैल्यू अगर आप नौ रखते हो तो आपका क्या आएगा, एटीन आएगा, जो कि नौ में इक्यासी, जो कि बिल्कुल सेटिस्फाई करता है, ठीक है। तो आप x की जगह क्या रख लोगे दोस्तों, यानी कि नौ में कितना रखते हो इक्यासी, और इक्यासी दूनी कितना होता है एक सौ बासठ, तो इक्यासी और तो कितना हो जाएगा तिरासी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन चार इसका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सुमन और लता, यानी कि ये सुमन है और ये क्या है लता है, दोनों एक साथ मिलकर किसी काम को आठ दिन में कर सकती हैं। अगर लता उसी काम को अकेले, अगर लता उसी काम को अकेले बारह दिन में कर सकती हैं तो सुमन को अकेले उसी काम को करने में कितने दिन लगेंगे। ईजीएस्ट क्वेश्चन है सबसे, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है। अगर इसका एलसीएम ले लिया तो चौबीस आ गया, आठ तीन चौबीस और बारह दूनी चौबीस, यानी कि जो लता की एफिशिएंसी कितनी है दो, तो सुमन की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी एक हो जाएगी। तो बोल रहा है कि सुमन को अकेले उसी काम को करने में कितने समय लगेंगे, यानी कि जो टोटल वर्क की यूनिट है वो कितनी है चौबीस, और इसकी करने की क्षमता यानी कि एफिशिएंसी कितनी है एक। अगर आप चौबीस को एक से डिवाइड करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका, चौबीस ही दिन आ जाएंगे, यानी कि ठीक है चौबीस डे लगेंगे सुमन को अकेले काम करने में। ऑप्शन चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एक ग्राहक ने दस परसेंट के बट्टे पर एक मेज को उनचास पचास में खरीदा, कह सकते हो यानी कि उनचास पचास, यानी कि नब्बे परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी उनचास सौ पचास। अब क्या रहा है कि ये कितना है, यानी कि अगर मैं हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालूंगा तो कितना हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाता है, नौ एकम नौ, नौ पंचे पैंतालीस और नौ पंचे पैंतालीस, कितना हो जाता है पचपन सौ। अब कह रहा है कि अगर वह बारह प्रतिशत का बट्टा प्राप्त करता है तो वह कितने रुपए बचा पाता है। सीधी सी बात है कि यहाँ पे दस परसेंट और यहाँ पे बट्टा कितना है बारह परसेंट, तो कितने परसेंट बचाएगा, यानी कि दो परसेंट बचाएगा। तो दोस्तों आप पचपन सौ का क्या निकालोगे, दो परसेंट निकाल लोगे, ठीक है। जीरो से जीरो कट जाता है, दो पंजे दस, दो पंजे दस और कितना होता है ग्यारह हो जाएगा, यानी कि एक सौ दस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मोहन को तिरसठ किलोमीटर की दूरी तय करने में, यानी कि एक मोहन भाई है और एक है किशोर भाई, ठीक है, ये दो भाई हैं मोहन और किशोर। मोहन को अगर तिरसठ किलोमीटर की दूरी तय करने में किशोर, यानी कि तिरसठ किलोमीटर दोनों तय करेंगे, ठीक है, कितनी, यानी कि तिरसठ किलोमीटर दोनों तय करेंगे, ठीक है, यानी कि तिरसठ किलोमीटर दोनों तय करेंगे। ये मान के चलो x की स्पीड से और ये मान के चलो y की स्पीड से, ठीक है। दो घंटा अधिक समय लगता है और इनको दो घंटा अधिक समय लग रहा है, ये क्वेश्चन फर्स्ट हो गई। इसके बाद कह रहा है यदि मोहन अपनी चाल में कितना पचास परसेंट की वृद्धि करता है, यानी कि जो मोहन है वो अपनी चाल में कितने का वृद्धि कर लेता है, यानी कि पचास परसेंट का। कहने का मतलब ये है अगर पहले इसकी स्पीड x थी तो अब कितनी हो जाएगी x प्लस टू और बढ़ जाएगी, तो अगर मैं करता हूँ तो कितनी हो जाएगी थ्री एक्स प्लस में टू हो जाएगी, ठीक है।
तो वह इस दूरी को किशोर से एक घंटा कम समय में तय करता है। तो इसका मतलब तिरसठ और मोहन की क्या थी वाई और माइनस, और फिर क्या हो जाएगी तिरसठ थ्री एक्स इंटू में टू is equal to में तो एक घंटा एक कम लेता है, ठीक है, इतनी हो गई बात। अब आगे क्या देखते हैं, आगे देख लेते हैं। अब मैं ना इस इक्वेशन को क्या करता हूँ, काट लेता हूँ। कैसे, यानी कि देखो ये माइनस का है और ये प्लस का है, ये आपस में कट जाएगा, ठीक है, इनको जोड़ लिया मैंने, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपके पास, क्या मिलेगा तिरसठ एक्स प्लस में माइनस में, ठीक है, तिरसठ दूनी कितना होता है एक सौ छब्बीस अपन में कितना हो जाएगा थ्री एक्स और दो और एक कितना हो जाएगा तीन, इसका एलसीएम कितना हो गया थ्री एक्स आ गया, और तिरसठ को अगर आप तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, तिरसठ को आप तीन से मल्टीप्लाई करोगे तीन तीन नौ, तीन छः अठारह, माइनस का कितना हो जाएगा एक सौ छब्बीस is equal to में कितना हो जाएगा यानी कि तीन हो जाएगा, ठीक है, एक सौ नवासी नौ में से छः छः जाएगा तीन और अठारह में से बारह जाएगा छः, और इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा कितना हो जाएगा नौ एक्स, और एक्स की वैल्यू कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब जो मोहन की जो स्पीड है वो कितनी हो जाएगी सात। अगर इसको सात घंटे लग रहे हैं, यानी कि मोहन की स्पीड सात किलोमीटर है, तो इसको टाइम कितना लगेगा नौ घंटे का, ठीक है। तो इसको कितने का, इसको यानी कि किशोर को कितना टाइम लगेगा सात घंटे लगेंगे, क्योंकि दो घंटे, समझ रहे हो ना बात, ठीक है। अब ये देखो क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन में पूछ रहा है कि तिरसठ किलोमीटर की दूरी तय करने में किशोर को कितना समय लगेगा। देखो तिरसठ यानी कि अगर इसको नौ घंटे लगते हैं तो इसको कितने घंटे लगेंगे सात, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस कितना है दो घंटे है, ठीक है। तो इसके अंदर ज़्यादा कुछ करने की जरूरत थी नहीं, तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये देखो यानी कि साइन स्क्वायर थीटा और टेन स्क्वायर थीटा माइनस का sine square theta is equal to में क्या है, यानी कि पाँच दे रखा है। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा, यानी कि sine square theta is equal to में फाइव टेन स्क्वायर थीटा और माइनस का क्या हो जाएगा फाइव साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। ये इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा छः sine square theta is equal to में क्या हो जाएगा पाँच टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। यानी कि छः sine square theta tan square theta क्या होता है, यानी कि पाँच साइन स्क्वायर थीटा और क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो साइन से ये साइन कट जाएगा तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी पाँच के बटे में छः आ जाएगी, ठीक है। यानी कि cos square cos square theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी पाँच के बटे में छः हो जाएगी, यानी कि तो चौबीस और कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी थी पाँच के बटे में छः माइनस पंद्रह सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि छः के बटे में पाँच। इसी तरीके से नीचे देख लेता हूँ, अगर मैं छः कॉसेक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अब देखो इस तरीके से कि ये पाँच है, ये देखो स्क्वायर हो जाए तो ये कितना हो जाएगा अंडर रूट पाँच, तो ये कितना हो जाएगा अंडर रूट छः, ठीक है।
तो ये कितनी हो जाएगी वैल्यू, ये एक हो जाएगी डेफिनेटली, ठीक है, क्योंकि ये ट्रिपलेट बनाएंगे। अब देखो यानी कि कॉसेक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अंडर रूट छः, ठीक है, तो छः का स्क्वायर करूँगा तो कितना आ जाएगा, छः ही आ जाएगा, और माइनस सात, और कॉट की बात करता हूँ तो वो कितना हो जाएगा, यानी कि यानी कि पाँच ही रहेगा, इसका अंडर रूट पाँच का स्क्वायर करूँगा तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है, यानी कि छः एकम छः, छः चौक चौबीस और पाँच एकम पाँच तीन पंद्रह, यानी कि चार छः के चौबीस, कितना, चार छः के चौबीस और तीन छः के अठारह और छः छः छत्तीस और सात पंचे पैंतीस, तो एक ही रहेगा, चौबीस में से अठारह जाएगा, कुछ गड़बड़ होगी भाई, यहाँ पे चार पंचे बीस होगा, ठीक है, ये चार पंचे बीस, तो ये कितना हो जाएगा, छः तीन अठारह, तो बीस में से अठारह जाएगा कितना बचेगा, दो, यानी कि ऑप्शन आपका सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी वृत्त की परिधि, यानी कि परिधि की बात करता हूँ तो क्या हो जाएगा, टू पाई आर, ठीक है, कितनी दे रखी है, ए पाई दे रखी है, वृत्त का क्षेत्रफल कितना दे रखा है, बी पाई। अगर मैं वृत्त के क्षेत्रफल की बात करता हूँ तो कितना हो जाता है, यानी कि पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और ये कितना दे रखा है, बी पाई आपको दे रखा है। देखो पाई से पाई कट गया और यहाँ से भी पाई से पाई कट गया, एक आर से ये आर कट गया, तो टू अपॉन में are is equal to A और बी का रेशियो आपको कितना दिया हुआ था, यानी कि चार और पाँच, ठीक है, तो यहाँ से आर डायरेक्ट कितनी आ जाएगी, दस के बटे में चार, यानी कि कितनी हो जाएगी, टू पॉइंट फाइव, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है सबको समझ में आ रहा होगा और ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे, ठीक है, ऐसा ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। बाकी तो आप पे क्या ही जोर, ठीक है, आप करोगे तो सही है, नहीं करोगे तो भी सही है, ठीक है, फिर आप कोई परेशानी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस। अब यहाँ पे क्या है कि x का फोर माइनस का बारह एक्स स्क्वायर प्लस का x, इसके अंदर आप क्या करोगे, एक्स स्क्वायर से आप भाग दोगे इसको, तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन एक्स का स्क्वायर is equal to में कितना हो जाएगा, यानी कि बारह हो जाएगा, ठीक है। आपको इससे आपको चार में जाना है तो सिंपल सी बात है कि इसको स्क्वायर करना पड़ेगा, तो बारह के स्क्वायर करोगे कितना हो जाएगा, एक सौ चवालीस, और यहाँ पे प्लस का टू एक्स वाई हो जाएगा और यहाँ पे माइनस का दो घटा दोगे कितना आ जाएगा, एक सौ बयालीस, यानी कि प्लस से माइनस जाएगा तो कितना आ जाएगा, एक सौ बयालीस, ऑप्शन आपका सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, त्रिभुज ए बी सी, यानी कि ये आपको दिया हुआ है त्रिभुज ए बी सी, ध्यान से देखना भाई, ठीक है, ये त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, ये त्रिभुज ए बी और सी, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी यानी कि ए बी, बी सी और ए सी, बिंदु डी ई और एफ इस प्रकार स्थित हैं, यानी कि यानी कि ए बी पे है वो बिंदु कौन सा है, डी, ठीक है, और बी सी पे बिंदु क्या है आपका ई, और ए सी पे बिंदु क्या है आपका एफ, ठीक है, ये है ए ई बी एफ और सी डी क्रमशः ए बी सी को क्या है, समद्विभाजित करता है, ठीक है। इस तरीके से अगर मैं देखता हूँ तो ये इसको क्या कर रहा है, समद्विभाजित करता है, जबकि आपको ए बी कितना दे रखा है, छः दे रखा है, बी सी आपको सात दे रखा है और ए सी आपको कितना दे रखा है, आठ दे रखा है। आपको पता है कि जब भी ये बाइसेक्टर होगा तो जो रेशो इन भुजाओं के हैं वही रेशो इन भुजाओं के हो जाएंगे, ठीक है, ये आप सभी को पता है। तो दो तिया चार और दो चौके कितना होता है आठ, यानी कि इसका यानी कि बी ई और ई सी का रेशो कितना हो जाएगा, तीन रेशो चार।
जबकि आपको पता है कि पूरी लेंथ ही कितनी दे रखी है, यानी कि सात सेंटीमीटर की दी हुई है, तो इसका मतलब जो बी ई है वो कितना हो जाएगा तीन सेंटीमीटर, जो ई सी है वो कितना हो जाएगा चार सेंटीमीटर। तो क्या पूछ रहा है इसके अंदर, बी ई की लंबाई पूछ रहा है, तीन सेंटीमीटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ना मेन बात क्या है कि इसके अंदर ना एक प्रॉपर्टी है, अगर वो क्वेश्चन पूछ लिया जाए ना तो थोड़ा सा लग सकता है कि कुछ नया क्वेश्चन पूछ लिया है। वो क्वेश्चन क्या है कि यहाँ से इसके ऊपर एक डाला गया है, अगर आपसे ये ए ई पूछ लेगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। अगर ये आपको ए ई पूछेगा तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आप ए ई निकालोगे तो कैसे निकालोगे, देखो ए ई का स्क्वायर ए बी यानी कि ए बी इंटू में क्या हो जाएगा, इंटू में ए सी माइनस का क्या हो जाएगा ये बी ई, यानी कि बी ई इंटू में क्या हो जाएगा ए सी, ठीक है। इसको आप ध्यान रखना, ये क्वेश्चन आगे बन सकता है, ठीक है, और बना भी है, आया है, ठीक है, मेंस में भी क्वेश्चन पूछ सकता है इस तरीके का क्वेश्चन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है और ये आप ध्यान रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमित ने आठ हज़ार रुपये अंकित मूल्य वाली लेखन सामग्री बारह परसेंट बट्टे पर खरीदी तथा परिवहन पर कितना एक सौ साठ रुपये व्यय किए। यानी देखो आठ हज़ार की कोई चीज़ थी, उसने बारह परसेंट का डिस्काउंट यानी कि उसको अट्ठासी अट्ठासी परसेंट पे वो वैल्यू मिल गई। दो जीरो से दो जीरो काट देता हूँ, जीरो आठ अट्ठे चौंसठ की कितना हो जाएगा छः, आठ अट्ठे चौंसठ और छः कितना हो जाता है दोस्तों सत्तर हो जाता है। फिर इसने क्या किया, उसने यानी कि ट्रैवलिंग पे यानी कि जो उसको माल लेके आने में जितना भी समय लगा होगा, यानी कि जितने भी रुपए लगे हैं, कितने लगे हैं वो एक सौ साठ रुपये उसके किराए के लग गए, तो कितना हो जाएगा जीरो छः चार दस, सॉरी छः चार दस और दो कितना हो जाएगा यानी कि बहत्तर सौ को उसको वो चीज़ पड़ गई। अब वो क्या कर देता है, उसने इस लेखन सामग्री को अंकित मूल्य पर बेच दिया, यानी कि यानी कि जो इसकी मार्केट प्राइस थी पहले आठ हज़ार, यानी कि इसने इसको आठ हज़ार पे ही बेच दिया। तो इसको पूछ रहा है कितना प्रतिशत का लाभ होगा, ठीक है, तो कितने का लाभ हो गया, यानी कि आठ सौ का लाभ हो गया, किस पे, यानी कि बहत्तर सौ पे, क्योंकि बहत्तर सौ की खरीद रहा था, ठीक है। दो जीरो सौ दो जीरो काट दोगे और आठ एक आठ, आठ में बहत्तर, एक बटा नौ किसके ऊपर होता है, ग्यारह से ही एक बटे नौ, यानी कि सौ के बटे में नौ, ठीक है। तो आपका ऑप्शन फर्स्ट क्लियर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की जीवा, ठीक है, यानी कि ये है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की जीवा, यानी कि ये जीवा है, ठीक है, ए बी, ए बी केंद्र ओ से, यानी कि केंद्र ओ से चार सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, ठीक है, केंद्र से चार सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है। यदि बिंदुओं ए और बी पर खींची गई स्पर्श रेखा बिंदु पी पर प्रतिच्छेदित करती है, यानी कि इस तरीके से एक स्पर्श रेखा खींच दी गई है, ठीक है, ये स्पर्श रेखा खींच दी गई है जो कि पी पर प्रतिच्छेद करती है। तो बोल रहा है कि स्पर्श रेखा ए पी की लंबाई बताओ क्या हो जाएगी, ठीक है, तो बताओ ए पी यानी कि ये वाली जो टेंजेंट है, ये टेंजेंट तो बराबर ही रहेगी, ठीक है। आप देखो, आप एक चीज़ देखना कि आपको पता है कि त्रिज्या कितनी है इसकी पाँच सेंटीमीटर, तो ये कितनी हो जाएगी तीन, यानी कि ट्रिपलेट तो बनेगा ही। आप मेरे को एक बात बताओ, वो बात क्या है कि ये वाला जो ट्रायंगल है और ये वाला जो ट्रायंगल है, ठीक है, ये क्या है दोनों 90 90 के, तो इसके अंदर हम बेसिकली क्या करेंगे, सिमिलरिटी लगा देंगे, ठीक है। तो मैं इसको मान लेता हूँ पॉइंट एम मान लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इसके अंदर सिमिलरिटी लगा रहा हूँ, देखते हैं किस तरीके से लगेगी। यानी कि त्रिभुज बी बी एम ओ, यानी कि त्रिभुज बी एम ओ सिमिलर हो जाएगा किसके, त्रिभुज पी एम बी के, त्रिभुज पी एम बी के, यानी कि 90 के सामने क्या हो जाएगा, यानी कि 5, तो इस वाले ट्रायंगल में 90 के सामने क्या हो जाएगा, यानी कि P B is equal to में। अब देखो ये थीटा है तो ये इसके बराबर हो जाएगा, तो थीटा के सामने क्या है दोस्तों, यानी कि 4, और इस थीटा के सामने क्या है, यानी कि 3, ठीक है, ये हो जाएगा। तो तीन पंजे पंद्रह, यानी कि पी बी कितना हो जाएगा, तीन पंजे पंद्रह के बटे में चार, यानी कि चार एकम चार, चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंजे बीस, तो आंसर कितना हो जाएगा, यानी कि थ्री पॉइंट सेवन फाइव इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपके सारे के सारे यानी कि 25 क्वेश्चन खत्म होते हैं। आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे, ठीक है। और कल से आपकी 7 तारीख की शिफ्ट होगी, यानी कि 7 अगस्त की शिफ्ट होगी, नेक्स्ट शिफ्ट यानी कि। तो बस यार एक ही चीज़ है कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना।